नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। आपने देखा या सुना ही होगा कि फलां एस्टेरॉइड बहुत तेजी के साथ धरती की तरफ आ रहा है और इससे इतना बड़ा खतरा हो सकता है या इसका आकार पृथ्वी के आकार से ज्यादा है। उसी कड़ी में अंतरिक्ष के कोने में एक महाविनाशक एस्टेरॉइड बहुत तेज गति से धरती की तरफ बढ़ रहा है और अमेरिकी वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि यह धरती से टकरा भी सकता है। इस एस्टेरॉइड का नाम है Apophis या तबाही का देवता। Apophis कितना शक्तिशाली है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि ये अगर पृथ्वी से टकराता है तो 88 करोड़ टन TNT के विस्फोट के बराबर असर होगा। ये एस्टेरॉइड करीब 1000 फुट चौड़ा है और बहुत तेजी से धरती की तरफ बढ़ रहा है। खगोलविदों की माने तो ये महाविनाशक एस्टेरॉइड पृथ्वी से टकरा सकता है। अमेरिकन एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि Subaru telescope से मिले डेटा बड़े खतरनाक हैं। डेटा के आधार पर कहा जा सकता है कि Apophis बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। यह एस्टेरॉइड साल 2068 में पृथ्वी से टकरा सकता है। Apophis का नाम यूनान के तबाही के देवता के नाम पर रखा गया है। वैज्ञानिकों ने कहा है कि अभी ये पृथ्वी से टकराएगा या नहीं, इसका ठीक ठीक पता साल 2029 में चल सकेगा, जब एस्टेरॉइड पृथ्वी के बहुत पास से गुजरेगा। इस दौरान एस्टेरॉइड को बिना किसी दूरबीन के देखा जा सकेगा। तबाही का देवता Apophis फ्रांस के एफिल टावर से आकार में बड़ा है। साल 2029 में ये पता चल सकेगा कि साल 2068 में ये एस्टेरॉइड धरती के कितने करीब से गुजरेगा। साल 2029 में ये भी पता चलेगा कि Apophis के टकराने पर क्या हो सकता है। वैज्ञानिकों की माने तो ये एस्टेरॉइड अगर केवल ठीक ठीक दूरी से गुजरता है तो पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति इसका रास्ता बदल देगी और ये साल 2068 में वापस आएगा और पृथ्वी से टकरा सकता है। यहाँ पर एक जानकारी आपको बताते चलें कि Apophis एस्टेरॉइड की खोज एरिजोना की वेधशाला ने 19 जून 2004 को की थी। इसके बाद से इस एस्टेरॉइड पर वैज्ञानिकों की लगातार नजर है। शोधकर्ताओं ने Apophis को इस साल Subaru telescope के जरिए पता लगाया और विश्लेषण के बाद पाया कि इसने गति तेज कर ली है। इसमें पाया गया कि एस्टेरॉइड सूर्य की रोशनी में गर्म हो रहा है। खगोलविदों ने कहा है कि एस्टेरॉइड के साल 2068 में टकराने की पूरी संभावना है। Apophis एस्टेरॉइड निकल और लोहे से बना है और रडार इमेज से पता चला है कि ये लगातार लंबा हो रहा है। इसका आकार अब मूंगफली की तरह से होता जा रहा है। शोधकर्ताओं की माने तो अभी और ज्यादा विश्लेषण की जरूरत है। वैज्ञानिक इस बात की जांच कर रहे हैं कि धरती से साल 2068 में टकराएगा या नहीं। इससे पहले के शोध में कहा जा रहा था कि इस एस्टेरॉयड के टकराने की संभावना केवल 2.7% ही है, लेकिन अब वही खगोलविद और वैज्ञानिक कह रहे हैं कि टकराएगा, लेकिन पता 2029 में चलेगा। तो अभी आपको डरने की जरूरत नहीं है, बस सावधान रहने की जरूरत है।